Good morning. कल हम बात कर रहे थे तंत्रिका तंत्र की, जिसके अंतर्गत हमने तंत्रिका तंत्र के जो प्रकार हैं उनके बारे में है वो पढ़ लिया था। प्रतिवर्ती क्रिया है वो हमारी कल है वो हो गई थी, तो आज हम थोड़ा सा रिवीजन कर कर प्रतिवर्ती चाप है और उसके जो आगे का टॉपिक्स है उसके बारे में है अध्ययन करेंगे। तो हमारी जो प्रतिवर्ती क्रिया है वो अनैच्छिक होने वाली जो क्रिया होती है उसे प्रतिवर्ती क्रिया कहा जाता है। जो प्रतिवर्ती क्रिया और प्रतिवर्ती चाप का जो नियंत्रण है वो मेरुरज्जु के द्वारा है वो किया जाता है। मेरुरज्जु में स्थित जो मेरु तंत्रिका है वो दो मूल है वो बनाती है, एक पृष्ठ मूल एक अधर मूल। पृष्ठ मूल है वो तंत्रिका तंतुओं का बना हुआ होता है और जो अधर मूल है वो चालक तंत्रिका का है वो बना होता है। जो प्रतिवर्ती क्रिया है, जैसे कि अचानक अनैच्छिक क्रिया का मतलब अचानक होने वाली जो क्रिया होती है उसे प्रतिवर्ती क्रिया है वो कहा जाता है। जैसे कि हमारा जो हमें जब कांटा चुभ जाता है तो हम है वो अचानक हमारा पैर है वो झटके के साथ हमारा पैर है वो पीछे ले लेते हैं। तेज आवाज़ सुनकर है वो हम अपने आप अपना मुंह है, है अपने आप खुल जाता है। जैसे छींक आना, ये सब किसके उदाहरण है? प्रतिवर्ती क्रिया। अब जानते हैं हम प्रतिवर्ती चाप है वो क्या होता है। प्रतिवर्ती चाप है वो जो प्रतिवर्ती क्रिया होती है उसका जो मार्ग होता है उस मार्ग को प्रतिवर्ती चाप कहा जाता है। जैसे कि हमारे जैसे कांटा है वो चुभ गया तो जो मेरुरज्जु में स्थित जो संवेदी तंत्रिका है वो संदेश देगी कि हाथ पैर में है वो कांटा चुभा है, तो ये जो संदेश है सीधे मेरुरज्जु में स्थित जो प्रेरक तंत्रिका है उससे जाएगा और पेशी तक है ये तंत्रिका लेकर है प्रेरक तंत्रिका है वो पेशी तक है संदेश पहुंचाएगी कि कांटा चुभ गया है, इस कारण जो पैर है वो हम सीधा पीछे ले लेंगे। जो प्रतिवर्ती चाप का जो प्रतिवर्ती चाप का भी जो नियंत्रण है, प्रतिवर्ती क्रिया व प्रतिवर्ती चाप का नियंत्रण है वो मेरुरज्जु के द्वारा है वो किया जाता है। मेरुरज्जु में है वो दो प्रकार की तंत्रिका निकलती है, एक संवेदी तंत्रिका जो संवेदना को ग्रहण करती है और एक होती है प्रेरक तंत्रिका जो कि पेशियों तक जो हमें संदेश पहुंचाती है सीधा कि हाँ एहसास करवाती है, वो है पेशियों तक पहुंचाती है ये।
ये हो गया हमारा संवेदी प्रेरक को जोड़ने वाला जो न्यूरॉन है वो है संबंधक न्यूरॉन। अब हम आगे बात करते हैं, ये रहा देखो जो प्रतिवर्ती चाप है उसका जो जो चित्र है वो उस चित्र में दिखाया गया है। एक पात्र है और जब हमारा जो हाथ है वो पात्र के है वो गर्म लगता है तो संवेदी जो तंत्रिका होती है वो हमारे हमें एहसास कराती है, हमारी संवेदना का है सीधे मेरुरज्जु में पहुंचती है। मेरुरज्जु में स्थित जो प्रेरक तंत्रिका कोशिका है वो हमारी पेशियों तक संदेश पहुंचाती है और हम अपना हाथ है सीधा पीछे ले लेते हैं। यह जो क्रिया होती है वो इतनी तेज होती है, एक सेकंड से भी कम समय में ये क्रिया है वो पूर्ण होती है। तो आज हम अब हम बात करेंगे कि जो antrsravi tantr है उसके बारे में है हम बात करेंगे। antrsravi जो तंत्र है endocrine system उसके बारे में है आज हम बात करेंगे। अब ये जो टॉपिक्स था वो कल वाला जो पार्ट रह गया था हमारा उसका ये टॉपिक था। जो antrsravi garnthiya की जो स्टडी है, antrsravi tantr की स्टडी को एंडोक्राइनोलॉजी कहा जाता है। और एंडोक्राइनोलॉजी का जो फादर है वो थॉमस एडिसन है, उसे कहा जाता है। antrsravi जो तंत्र है उसके जो द्वारा जो कार्य किए जाते हैं वो बहुत ही मंद गति से होते हैं और इनमें टाइम लगता है। जैसे कि हम भोजन का पाचन करना, ये सारे जो कार्य होते हैं वो antrsravi जो तंत्र है उसके द्वारा किए जाते हैं। antrsravi जो ग्रंथियां हैं वो हार्मोन का स्राव करती है। तो हम हार्मोन के बारे में जान लेते हैं कि हार्मोन है वो क्या होता है। हार्मोन है वो antrsravi garnthiयों के द्वारा है वो स्रावित किया जाता है। और जो हार्मोन की खोज है, पहला जो खोजा गया हार्मोन था वो सिक्रेटिन था, जो पित्ताशय में है वो खोजा गया था। जो हार्मोन का जो त्याग है वो सीधा रक्त के अंदर होता है। ये जल में विलय होते हैं, कार्य करने के बाद है वो नष्ट हो जाते हैं। हार्मोन अमीनो अम्ल, स्टीरॉयड, प्रोटीन के बने हुए होते हैं। अगर हार्मोन की जो मात्रा है वो कम हो जाए तो शरीर में है वो रोग उत्पन्न हो जाते हैं। अब जानते हैं कि एंजाइम है वो क्या होते हैं। कि एंजाइम है इसकी जो खोज है बुकमर ने की थी और यीस्ट जो कोशिका होती है उसके अंदर एंजाइम्स की खोज है वो बुकमर ने की थी। अब जानते हैं हम आगे कि क्या हुआ था।
जो इन, जो हार्मोन का जो संश्लेषण है वो बहिस्रावी जो ग्रंथियां हैं उनके द्वारा होता है। हम आगे जाने की, जानेंगे कि antrsravi garnthiya और जो बहिस्रावी जो ग्रंथियां हैं वो क्या होती है। जो इनका एंजाइम है वो सदैव है वो प्रोटीन के बने हुए होते हैं और एंजाइम के उपयोग होने के बाद ये खुद ही नष्ट हो जाते हैं। एंजाइम उपयोग आने के बाद खुद ही है वो नष्ट हो जाते हैं। अब हम आगे जानते हैं कि antrsravi जो tantr है वो ग्रंथियों, antrsravi tantr के द्वारा antrsravi ग्रंथियों का है वो निर्माण होता है। जो ये ग्रंथियां है वो तीन प्रकार की होती है। एक होती है बहिस्रावी एक्सोक्राइन ग्लैंड, एक होती है एंडोक्राइन ग्लैंड और एक होती है मिश्रित ग्लैंड। तो हम पहले जानेंगे कि बहिस्रावी जो एक्सोक्राइन ग्लैंड है वो क्या होती है। एक्सोक्राइन ग्लैंड है वो नलिका युक्त, इसे नलिका युक्त ग्लैंड है वो भी कहा जाता है। antrsravi बहिस्रावी जो ग्रंथियां हैं उन्हें नलिका युक्त ग्लैंड भी है वो कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि ये जो अपना स्राव है वो सीधा नलिकाओं की सहायता से है वो निर्धारित जो लक्ष्य अंग है वहाँ पहुंचाती है। बहिस्रावी जो ग्रंथियां हैं उनका, उनसे जो स्राव होता है वो एंजाइम्स का स्राव होता है। बहिस्रावी जो ग्रंथियां हैं उन जैसे कि लार ग्रंथि है, आंसू ग्रंथि है, म्यूकस ग्रंथि है, स्तन ग्रंथि है और पसीने की ग्रंथि है। यानी कि जो अपना स्राव बाहर फेंकती है, जैसे लार है वो भोजन देखने पर है अपने आप है वो आ जाती है अच्छा भोजन देखने पर। आंसू ग्रंथि जैसे कि बाहर निकलती है, म्यूकस ग्रंथि बाहर निकलती है और स्तन ग्रंथि है वो भी है, दूध का स्राव है वो बाहर होता है। अब हम बात करते हैं यकृत है, ये याद रखना है हमें कि यकृत है ये बहिस्रावी ग्रंथियों का जो उदाहरण है। जो antrsravi ग्रंथियों की बात करते हैं अब हम कि ये जो ग्रंथियां है वो नलिका विहीन ग्रंथियां कहा जाता है, क्योंकि ये जो अपना स्राव है रक्त में है, सीधे रक्त में डालती है, ये सीधे नलिकाओं में डालती है, इस कारण नलिका युक्त ग्रंथि कहा गया। और ये जो अपना स्राव है वो सीधे रक्त में डालती है, इस कारण इसे antrsravi garnthiya है वो कहा, नलिका विहीन ग्रंथियां है वो कहा गया।
रक्त प्रवाह की सहायता से निर्धारित लक्ष्य अंग तक पहुंचाता है। जो रक्त प्रवाह की सहायता से है, फिर जो रक्त है वो इसे निर्धारित लक्ष्य अंग तक पहुंचाता है। इनका जो स्राव को हार्मोन कहा जाता है। बहिस्रावी जो ग्रंथियां थी उनके स्राव को एंजाइम कहा गया और antrsravi जो ग्रंथियां थी उनके स्राव को हार्मोन कहा गया। जैसे कि हाइपोथैलेमस है, piyush garnthi है, पीनियल ग्रंथि, थायराइड जो भी ग्रंथियां हैं, perathayraid garnthi है, थाइमस, अधिवृक्क ग्रंथि या एड्रिनल ग्रंथि, वृक्क ग्रंथि, अंडाशय ग्रंथियां, ये सारी जो ग्रंथियां हैं वो antrsravi garnthiya है वो होती है। अब हम बात करते हैं कि मिक्सेड मिक्सेड ग्लैंड है वो क्या होती है। मिक्सेड ग्लैंड यानी कि दोनों टाइप के जो गुण हो, antrsravi और जो antrsravi garnthiya और बहिस्रावी ग्रंथियां, दोनों टाइप के जो गुण होते हैं उसे मिक्सेड ग्लैंड है वो कहा जाता है, जिसमें antrsravi garnthiya और बहिस्रावी दोनों तरह के कार्य करती है उसे कहा जाता है मिक्सेड ग्लैंड। जो अग्नाशय है, ये जो क्वेश्चन है अग्नाशय का, वो बहुत सारे एग्जाम्स हैं उनके बारे में पूछा गया है कि मिक्सेड ग्लैंड है वो कौन सी होती है। तो हमारा जो राइट आंसर था वो अग्नाशय था, कि अग्नाशय था। जो जनन ग्रंथियां है वो भी है, वो मिक्सेड ग्लैंड है वो होती है। अब हम बात करेंगे कि जो आज हम इतनी है वो बात करेंगे, कल के टॉपिक्स में हैं, टॉपिक्स में हम कल के टॉपिक में हम जो antrsravi जो ग्रंथियां थी उनके जो टाइप्स हैं उन सभी टाइप्स के बारे में है वो डिस्कस करेंगे। तो thank you, धन्यवाद।